आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेश्चिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाउ Hello friends, इस क्रॉशन में क्या बोलागा है हमसे इंदा इवन फिगर, L is parallel to M and P is parallel to Q L और N आपसे parallel है, P और Q आपसे parallel है Find the measure of each of the angle, angle A, B, C and D इंगल A, B, C, D इंचारों का मेजर बताना है हमको ठीक है, इवन आपको L, M के parallel है, और P, Q के parallel है देखो, हैसे हम डिरेकल लिख सकते हैं कि जो एंगल A है वो तो कितना होड़ागा, 65 degree क्योंकि यह फूंब रहेंगे, वर्टिकली अपसे अंगल यह दोनों वर्टिकली अपसे अंगल है, तो एंगल यह तो होगे, मैं 65 degree अपने बाश आपसे हैं से, ठीक है CD is transversal, therefore, एंगल A plus एंगल D, इनका सम मिला कि कितना होगा, 180 degree होगे अपने ऐसे, A plus D होगे, वर्टिकली क्योंकि यह क्यों से विरे, एंगल अंगल यह से अंगल होगा, 180 minus एंगल A, और एंगल A कितना 65 है, सब पहले आओगी, 125 degree, तो एंगल D हागा, 125 degree अपना, ठीक है, इसी अपर आसे सेम हैं पर मैं लिख सकता हूँ, की, देखो, यहां पर लिख सकता हूँ की, पना, P पहलेड है, Q, P and Q पहलेड है, और अपने यह से ट्रास्वर्सल है, पने यह सो नाव जा देता हूँ, मैं अपने ऐसे, R, and R C is, ट्रास्वर्सल, that implies, एंगल A plus एंगल B, इनका सम एंगल B निकल के आएगा, 180 एपने पास, so, एंगल B निकल के आएगा, 180, minus 65 degree, तो यह एएगा कितना, 115 degree, so, यह भी कितना हो कि 115 हो गया, यह भी 115, यह 65 है, अप देखो, L और M पहलेड है मेरे, और यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर एंगल B प्लस एंगल C, यह पर एं एंगल C एगा मेरेटी, minus 115, which is 65 degree, तो यह निकल के आगा, 65, तो A और C तो 65 है, और B और D, 115 degree है, okay, thank you friends.